हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों मैं यहाँ पर डेली की तरह रात आठ बज के पैंतालीस मिनट में हिंदी का फुल टेस्ट लगाने वाले हैं, जो कि सभी एग्जाम के लिए है, जैसे लेखपाल, वीडियो एग्जाम, पुलिस एग्जाम, या आप किसी भी स्टेट से हैं तो आप लोग टेस्ट लगा सकते हैं और डेली का डेली टेस्ट लगाइए। टाइम निर्धारित है आठ बज के पैंतालीस मिनट में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। सभी लोग भाई लाइक कर दीजिएगा जितने लोग जुड़ चुके हैं, और जितने भी ऑफलाइन स्टूडेंट देखते हैं सभी लोग भाई यहाँ पर शेयर सपोर्ट कर दिया करें, ठीक है। सब लोग लाइक कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट किया जाए, रेडी। चलिए आज का जो टारगेट हमने दिया है यहाँ पर आपका सैंतालीस नंबर आपको लाना है। याद रखिए माइनस मार्किंग आज नहीं है और लेकिन सैंतालीस नंबर आपको लाना है, साठ क्वेश्चन आपके हैं, ठीक है। रेडी है, चैलेंज एक्सेप्ट है सभी लोगों को। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका दिया गया है कि ताले के पानी पताले गए बेटी पुरैन गई, कुमिलाई हो गंगा जमुना बिचरेती परतु है, आ, कैसे कह रहूच बियाह रे। इस गीत जो दिया गया है किस बोली का है, अर्थात ये जो दिया है किस बोली का है, बताइए। पहला ही क्वेश्चन आपको बड़ा कठिन लगेगा, है ना। तो देखिए हम आपको बता देते हैं, इसका आंसर ए हो जाएगा, अवधी बोली का है भाई, जिसका ऑप्शन आया ए नंबर बिल्कुल सही है, और जिनका गलत है तो अपना देख लीजिए, ये जो बोली है आपकी अवधी की है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि खसखुरा या गुरखाली भाषा है, ये बताइए खसखुरा या गुरखाली जो भाषा है ये कहाँ की भाषा है। चलिए थोड़ा सा अगर दिमाग लगाएंगे तो आंसर सही कर लेंगे, क्योंकि आपने एक देखा होगा गोरखा युद्ध, आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा गोरखा, है ना, जो कि आपके नेपाल की राजभाषा। याद रखिए कि गुरखाली जो भाषा है वो नेपाल की राजभाषा है। यहां पर जो आंसर है आपका ए नंबर है राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है क्या आपसे ध्रुपद गायन का संबंध किस भाषा से है। चलिए बताइए ध्रुपद गायन का संबंध किस भाषा से है, ब्रज भाषा, अवधी, राजस्थानी या खड़ी बोली। चलिए तो ध्रुपद गायन का संबंध है ब्रज भाषा से। यहां पर जो ऑप्शन है आपका ये नंबर राइट हो जाएगा। राजा मानसिंह तोमर ने ध्रुपद के प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण योगदान दिया। अगर कोई पूछ ले कि किसके प्रचार प्रसार में, तो मा-, मान सिंह तोमर ने ध्रुपद के प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। इसका ऑप्शन बनेगा यहां पर ए नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, सॉरी, कि पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक प्रमुख बोली इनमें से कौन सी है। पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक प्रमुख बोली इनमें से कौन सी है। यहां पर देखिए पश्चिमी हिंदी में यहां पर दिया ब्रजभाषा, खड़ी बोली, बुंदेली या बांगरू। तो देखो सबसे ज्यादा यहां पर जो आंसर बनेगा कौन सा बन सकता है, चलिए ब्रजभाषा, देखिए यहाँ पर सर्वाधिक प्रमुख बोली इनमें से ब्रजभाषा है। ब्रज का अर्थ होता है पुराना, है ना, ब्रज का अर्थ पुराना है। आ, मतलब ये कह सकते हैं पशुओं या गायों का जो समूह होता था, या कह सकते हैं चारागाह, तो पशुपालन के प्राधान्य के कारण यह क्षेत्र ब्रज कहलाया था और इसी आधार पर इसकी बोली ब्रजभाषा कहलाई है। तो इसका ऑप्शन जो बनेगा ए हो जाएगा, ब्रजभाषा हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, ब्रजभाषा का क्षेत्र कौन सा नहीं है? ब्रजभाषा का क्षेत्र कौन सा नहीं है? थोड़ा सोच समझ के जवाब देना पड़ेगा, है ना। आज का टेस्ट आपका लॉजिक वाला है, लेकिन ज्यादा क्वेश्चन में लॉजिक नहीं है, स्टार्टिंग में ही है, और तो पूरा का पूरा टेस्ट सरल है। देखो ब्रजभाषा का कौन सा क्षेत्र नहीं है, तो देखिए भाई यहाँ पर जो आपका दिया गया है धौलपुर, है ना, यहाँ पर आपका मथुरा और आपके आगरा। लेकिन ये जो दिया गया है सरगुजा, सरगुजा ये भाई छत्तीसगढ़ी बोली का क्षेत्र है। क्या है भाई, ये जो सरगुजा बोली जाती है ये आपके छत्तीसगढ़ी बोली जाती है, अर्थात छत्तीसगढ़ी बोली के अंतर्गत आता है। याद रखिए ब्रजभाषा में हम लोग स्टार्ट करते हैं कहां से, आगरा से। आगरा, मथुरा, वृंदावन, अलीगढ़, धौलपुर, मैनपुरी, एटा, बदायूं, बरेली, है ना, इन क्षेत्रों में ब्रजभाषा आपकी बोली जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है ओ औ का उच्चारण स्थान बताइए, सभी लोग बताइएगा ओ औ का उच्चारण स्थान इनमें से क्या है। तो भाई ओ का निर्माण कैसे हुआ होगा, कंठ और ओष्ठ से हुआ है, अर्थात यहां पर जो आंसर है आपका बी हो जाएगा कंठोस्थ। यहां पर आंसर जिसका भी बन रहा है, जिसका भी आंसर आ रहा है बी वाला, कंठोस्थ इस प्रकार से राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है टा वर्ग की ध्वनियों का उच्चारण स्थान बताइए। चलिए देखो हमने बताया था इजी क्वेश्चन आपके आपको अभी मिलेंगे, तो आप ही बताइए टा वर्ग का जो ध्वनि का उच्चारण होता है कैसा होता है। तो टा वर्ग होता है मूर्धन्य, है ना, यहाँ पर जो आंसर है आपका सी हो जाएगा। लगभग सभी का जवाब बिल्कुल से सही आ रहा है, मूर्धन्य इसका आंसर आपसे राइट हो जाएगा। मूर्धन्य मतलब ये होता है कि जो टा वर्ग के जितने भी वर्ण होते हैं इनको बोला जाता है, तो इनके इनको बोलने में जो प्राण वायु होती है, अर्थात जो बोलते हैं तो अंदर ही रह जाती है, अर्थात जीभ बीच में आवाज को दाब देती है, अंदर की जो आवाज निकलने वाली होती है रुक जाती है। जैसे टा टा बोलिए, और अगर ऐसी स्थिति एक मिनट रहेगी तो आप मूर्छित हो जाएंगे, इसलिए इसे मूर्धन्य भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है पा वर्ग की ध्वनियों का उच्चारण स्थान बताइए। अब पा वर्ग जब आप बोले बोल रहे हैं तो दोनों ओठ क्या हो रहे हैं, मिल जा रहे हैं, पा फा बा, तो ये ओठ हो रही हैं, इसका मतलब क्या हो जाएगा ओष्ठ। यहां पर आंसर आपका बनेगा कौन सा भाई, चलिए बताइए कौन सा आंसर बन जाएगा आपका, ओष्ठ, बिल्कुल सही है, ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है वह वर्ण है, वह जो वर्ण है कैसा वर्ण है, इसका स्थान क्या होता है। तो याद रखिए ये दंत वाले में भी आता है, है ना, और आपके ओष्ठ वाले में भी आता है। तो यह आंसर जो बनेगा बी हो जाएगा कि वह वर्ण का जो उच्चारण होता है ये दंतोष्ठ से होता है, दंत वाले वर्ग में भी आता है और इसको बोलने में ओष्ठ का भी सहारा लेना पड़ता है। तो ऑप्शन बनेगा यहां पर आपका बी नंबर। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कह रहा पा फा बा भा मा उदाहरण है किसके हैं? तो अभी अभी हमने आपको बताया था पा फा बा दोनों ओठ आपस में मिल रहे हैं, तो आपका जवाब हो गया सी नंबर हो गया। ये तो पांचों क्वेश्चन बहुत इजी थे, सबके जवाब बिल्कुल सही होना चाहिए, है ना। चलिए अगला बताइएगा कि निम्नलिखित में से तद्भव शब्द का चयन कीजिएगा। तद्भव शब्द इनमें से क्या है? हस्त दिया है, हस्ती दिया है, हींग दिया है और आपका हीरक दिया है। इनमें से तद्भव जो आपका है कौन सा है? चलिए जवाब दीजिए। हींग देखिए, जिसका भी ऑप्शन आ रहा है सी नंबर हींग। हींग जो आपका है एक ऐसा है तद्भव है, तो इसका तत्सम क्या बनता है? इसका तत्सम होता है हिंगु। क्या होता है? हिंग होता है, हिंगु। इस प्रकार से तत्सम इसका बनता है हिंगु। चलिए अगला बताइए, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आपका तद्भव है? चलिए तद्भव की पहचान करिए। यहाँ पर जो आपका तद्भव शब्द है वो आपका कौन सा हो जाएगा? नया, नग्र, निष्ठुर या नृत्य। चलिए तो देखो भाई यहाँ पर रा यहाँ लगा हुआ है, यहाँ पर आधा सा है, यहाँ पर आपका देखो ये भी लगा है, मतलब ये तो तीनों आपके तत्सम है, लेकिन पहला जो ऑप्शन है नया, ये आपका तद्भव हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि पर्ण का तद्भव शब्द क्या होता है? पर्ण का तद्भव शब्द क्या होता है? पर्ण का होता क्या है? पत्ता होता है या पत्र होता है? चलिए पत्र होता है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर आंसर आपका ए नंबर आपका हो जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आपका तद्भव है? तद्भव शब्द की पहचान करिए। यहाँ पर चौदह का ऑप्शन क्या बनेगा? तद्भव अमीय, उलूक, इष्टिका और कुपुत्र। भैया आपसे पूछा है तद्भव, अब आप ही बताइए यहाँ पर जो आपका आंसर होगा क्या हो सकता है? उलूक, इष्टिका, कुपुत्र या अमी। इस वाले क्वेश्चन में 50% लोग इसका जवाब गलत देंगे, पक्का है। चलिए देख लेते हैं कितने लोग सही देंगे। चलिए देखो तद्भव शब्द जो आपका अमी है, याद रखिए अमी ये आपका तद्भव है, नोट कर लीजिएगा। अमी का तत्सम अमृत होता है, अर्थात जो अमृत होता है वो शुद्ध होता है, तो यहाँ पर ये आपका तत्सम होता है, याद रखिएगा। अमी तद्भव है, इसका तत्सम होता है अमृत। समझ में आ गया? चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द का चयन करिएगा। तद्भव शब्द इनमें से कौन हो जाएंगे? चलिए यहां पर आंसर लॉक करिएगा। चलिए चलिए भाई सभी लोग जवाब दीजिए। देखो यहाँ पर प्यास जो आपका है ये तद्भव है, है ना। यहाँ पर आंसर आई ए हो जाएगा, प्यास जो आपका तद्भव है। इसका तत्सम बताइए क्या होता है? इसका तत्सम क्या होता है? तत्सम होता है पीपासा। क्या होता है? पीपासा होता है, याद रखिए, इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से प्रेरणार्थक क्रिया आपकी कौन सी है? यहां पर बताइए प्रेरणार्थक क्रिया आपकी कौन सी है? चलिए यहां पर दिया है उठना, चमकाना, गिराना और देना। यहां पर बताइए प्रेरणार्थक क्रिया क्या है? तो कह रहा है गिराना, अर्थात कोई दूसरे को गिराएंगे कि नहीं गिराएंगे, अर्थात तो ऑप्शन सी हो जाएगा गिराना। यहां पर आंसर आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है कि राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है, इस वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप यहां पर प्रयोग किया गया है? चलिए पहले वाले में गलती किया है तो इसमें गलती मत करिएगा, ठीक है।
राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है, तो यहाँ पर देखो प्रेरणा दी जा रही है, है ना, प्रेरणा दी जा रही है, अर्थात बिल्कुल सही जवाब लगभग सभी का आया है। यहाँ पर आंसर बनेगा आपका बी नंबर, प्रेरणार्थक क्रिया बन जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, संयुक्त क्रिया बनती है, ये बताइए संयुक्त क्रिया कैसे बनती है? तो जब दो से दो या दो से अधिक धातुओं के मेल से संयुक्त क्रिया बनती है। दो या दो से अधिक धातु दिया गया है, अकर्मक है, सकर्मक है, प्रेरणार्थक है, मतलब पहला ही ऑप्शन हो जाएगा दो या दो से अधिक धातुओं के मेल से, यहां पर आपका ए नंबर राइट हो जाएगा, है ना, क्योंकि धातु क्या होती क्रिया, तो इसका आंसर आपका ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है, संयुक्त क्रिया के भेद बताइएगा, संयुक्त क्रिया के कितने भेद होते हैं? चलिए संयुक्त क्रिया के भेद थोड़ा सा कठिन हो सकता है क्वेश्चन, जिनका गलत हो जाए तो ईमानदारी से बताइएगा कि हमसे गलती हो गई है, और जिनसे गलती हो जाए तो लोग नोट करिएगा। संयुक्त क्रिया के आपके ग्यारह भेद होते हैं, याद रखिएगा। यहां पर ऑप्शन डी हो जाएगा, जैसे आरंभ बोधक, समाप्ति बोधक, अवकाश बोधक, अनुमति बोधक, नित्याबोधक, आवश्यकता बोधक, निश्चय बोधक, इच्छा बोधक, अभ्यास बोधक, शक्ति बोधक और पुनरुक्त बोधक, है ना। तो ये ग्यारह होते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, वर्षा समाप्त हो चुकी, इस वाक्य में कौन सी संयुक्त क्रिया है? वर्षा समाप्त हो चुकी है, और जब समाप्त हो चुकी है तो ऑप्शन देखिए यहां पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, समाप्ति बोधक, इसका आंसर राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है? चलिए स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है कौन? ऋतु कैसी है, पंडित, हंस, आचार्य। तो भाई जवाब बिल्कुल इजी है, पहला ऑप्शन हो जाएगा ऋतु कैसी है। देखो हमने बताया था कैसा से आंसर निकलता है तो पुल्लिंग, और कैसी से सही आंसर निकलता है तो भी क्या हो जाएगा, स्त्रीलिंग हो जाएगा। तो ऋतु कैसा है ये तो नहीं बोलते ऋतु कैसी है, है ना, तो कहोगे शरद ऋतु। ऑप्शन ए नंबर आपका ये हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि मन गढ़ंत शब्द है, मन गढ़ंत शब्द है, बोल देते ना कि क्या यार मनगढ़ंत कहानियां लिख रहे हो, तो ये जो आता है आपके स्त्रीलिंग में प्रयोग होता है। किसमें? स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है। यहां पर आपका जो आंसर है वो आपका बनेगा बी नंबर है, राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द है जो सदैव स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है? बता डालिए जल्दी से सभी लोग यहाँ पर कौन सा शब्द है जो सदैव स्त्रीलिंग में होता है। चलिए, आलू कैसी है, आलू कैसा है, अच्छा भाई, आटा, आईना, रसद। चलिए तो देखो भाई यहां पर जो दिया है निम्नलिखित में कौन सा शब्द जो सदैव स्त्रीलिंग में होता है, तो सदैव स्त्रीलिंग में यहां पर प्रयुक्त कौन सा बनेगा? रसद। याद रखिए यहां पर जो आंसर है आपका डी वाला, रसद स्त्रीलिंग में प्रयुक्त किया जाता है, ठीक है ना। चलिए आज थोड़ा जुकाम हो गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आपका स्त्रीलिंग है? कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? यहाँ पर 24 का ऑप्शन देना है। हाथी, मोती, पानी, नकेल। चलिए मोती मत लगा दीजिएगा, है ना, यहाँ पर लगाइएगा कौन सा, यहाँ पर दिया गया स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग हो जाएगा। यहाँ पर देखिए नकेल, जो आपका नकेल है ये स्त्रीलिंग में होता है, शेष में जो आपका हाथी, मोती, पानी ये पुल्लिंग होता है। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, ठाकुर शब्द का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा? ठाकुर का स्त्रीलिंग क्या होता है? चलिए भाई ठाकुर का स्त्रीलिंग बताइएगा, ठाकुर का स्त्रीलिंग क्या होता है? ठकुराइन होता है, बिल्कुल सही बात है, ठकुराइन जो कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि उपसर्ग के बारे में कौन सा कथन सही दिया गया है? उपसर्ग भाई क्या होता है? उपसर्ग जो होता है क्या होता है, या शब्दों के आगे जुड़ते हैं क्या, या शब्दों के पीछे? पहला ही ऑप्शन बिल्कुल सही है, उपसर्ग वो शब्दांश होते हैं जो शब्दों के आगे जुड़कर उसके अर्थ बदल देते हैं, अर्थात इसका ऑप्शन ए वाला राइट बन जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि कौन सा संस्कृत का उपसर्ग नहीं है? बताइए भाई, इजी क्वेश्चन है, कौन सा संस्कृत का उपसर्ग नहीं है? यहां पर जवाब दीजिए, संस्कृत का उपसर्ग नहीं है तो प्रा तो संस्कृत में है, अद भी है आपका, सु भी है, लेकिन कु, कु जो आपका है ये हिंदी का उपसर्ग है, नोट कर लीजिएगा। यहाँ पर ऑप्शन सी या एमपी क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है और कई बार पूछा भी जा चुका है, तो यहाँ पर आंसर आपका सी हो जाएगा, ये हिंदी में आता है, हिंदी का उपसर्ग है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, किस शब्द में उर्दू उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? चलिए, किस शब्द में उर्दू उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? उनतीस, कायर, विदेश और कमजोर। भैया यहां पर देखिए, यहां पर आपका जो आंसर है वो आपका हो जाएगा कौन सा, डी वाला, कमजोर। कमजोर शब्द में उर्दू शब्द है कौन सा, तो कम, कम का प्रयोग किया गया है उर्दू में। यहां पर ऑप्शन आपका डी नंबर हो जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है, उपसर्ग का प्रयोग होता है। चलिए उपसर्ग का प्रयोग होता है तो भाई इसको तो अभी अभी हमने बताया था, शब्द के आदि में, शब्द के मध्य में, शब्द के अंत में, इनमें से कोई नहीं। देखो आदि मतलब होता है पहले, याद रख लीजिएगा क्योंकि इसमें गलतियां हो जाती हैं लोगों से। तो आदि मतलब होता है जब शब्द के पहले जब लगता है आदि, और बोलते हैं ना आदि का अंत, तो आदि मतलब पहले होता है, प्रारंभ होता है, तो इसका ऑप्शन ए वाला हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, उपसर्ग से संबंधित सूत्र कौन सा है? उपसर्ग से संबंधित सूत्र इनमें से कौन सा है? चलिए नोट कर लीजिएगा। देखो उपसर्ग में यहां पर जो सूत्र है वो आपका हो जाएगा प्रादया। क्या हो जाएगा? प्रादया। मतलब एक सूत्र होता है काफी बड़ा, प्रादया संतवे निपत संज्ञा भवंती, है ना, ये सूत्र होता है पूरा। तो इसका ऑप्शन आपका ए नंबर हो जाएगा राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहे लुटेरा में प्रयुक्त प्रत्यय आपका कौन सा है? लुटेरा, लुटेरा। तो भी जब दो तीन बार बोलोगे लुटेरा लुटेरा एरा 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 निकल रहा है ना, और एरा कहां पर है? ऑप्शन सी दिया गया है, ऑप्शन आपका सी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं कि घबराहट में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है?
चलिए, भाववाचक संज्ञा में यह प्रत्यय जोड़कर प्रत्यय निकला है, देखिए घबराहट, आहट, आहट कहां पर है? ऑप्शन सी दिया गया है। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि दयालु में किस प्रत्यय का प्रयोग किया गया है? दयालु में किस प्रत्यय का प्रयोग किया गया है? दयालु, आलू, आलू है ना। तो भैया आप बताइए, यहाँ पर दयालु है, छोटा ऊ है तो छोटा ऊ लगाइए, क्यों बड़ा ऊ लगा रहे हैं? यहाँ पर देखिए छोटा ऊ लग जाएगा बी नंबर दयालु है ना, तो आपका हो जाएगा बी वाला हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर लू में छोटा ऊ की मात्रा है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है धार्मिक में कौन सा प्रत्यय है? धार्मिक में कौन सा प्रत्यय जुड़ा है? चलिए, धार्मिक में जो प्रत्यय है वो आपका कौन सा है? धार्मिक। चलिए एक, एक बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पर सी हो जाएगा, एक हो जाएगा, सी नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा लुटेरा शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है? लुटेरा शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय पूछा गया है। तो अभी अभी हमने आपको बताया था भाई, है ना, और अभी अभी बताया है, तो इसका जवाब भी आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है। इसका जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। अगला क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्वर संधि का नहीं है? चलिए, कौन सा शब्द स्वर संधि का उदाहरण नहीं है? उदाहरण नहीं है। देखो भाई यहां पर दिया गया है स्वर संधि का अनन्वय, पित्राज्ञा, मनोरथ और यद्यपि। देखो भाई यहां पर अनन्वय में है, पित्राज्ञा में भी है, इसमें ऑप्शन सी हो जाएगा मनोरथ। इसका होता क्या है? मना। क्या होता है? मना होता है, इसके बाद रथ हो जाएगा, मतलब जो ओ की मात्रा है इसका परिवर्तन विसर्ग में हो जाता है, तो ये विसर्ग संधि का है। ऑप्शन जिसका आ रहा है भाई सी नंबर, सी नंबर वालों का जवाब बिल्कुल से राइट है। अगला क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द व्यंजन संधि का नहीं है? कौन सा शब्द व्यंजन संधि का नहीं है? यहां पर देखिएगा वगीश, वाकधनीश, उतधनलास, अतझंजंत, अजंत, है ना। यहां पर देखिए आपका आंसर भी हो जाएगा विधायक, है ना। विधायक में स्वर संधि है, इसका जो बनता है वो विधेय धनक बनता है। क्या बनता है? विधेय, विधेय धन अक बनता है, तो यहां पर ऑप्शन बी वाला इसका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, लोकोक्ति में संधि है, लोकोक्ति। तो भाई देखो भाई लोकोक्ति को जब तोड़ेंगे तो बनेगा क्या? लोक बनेगा। क्या बनेगा? लोक बनेगा, धन उक्ति बनेगा। मतलब यहां पर आपका जो संधि है गुण संधि है, गुण संधि जो कि ऑप्शन यहां पर बनेगा बी वाला हो जाएगा राइट। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है अल्पज्ञ, अत्यल्प में कौन सी संधि है? अत्यल्प में कौन सी है? तो देखो हमने बताया था या के साथ जब कभी भी आधा अक्षर प्रयोग किया गया हो या वा के साथ आधा अक्षर प्रयोग किया गया है, वहां पर हमेशा यण संधि ही होती है, है ना, बहुत बार बताया है। तो इसे तोड़ेंगे तो बनेगा क्या? यह बनेगा अति, अतिधन अल्प बन जाएगा, अतिधन अल्प हो जाएगा, जो कि भाई सभी का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। आगे बताइए, क्वेश्चन दिया गया है मतैक्य में प्रयुक्त संधि कौन सी है? मतैक्य में प्रयुक्त संधि कौन सी है? मतैक्य को तोड़िए जल्दी से, जब इसे तोड़ेंगे तो निकलेगा मत, मत धन निकलेगा ऐक्य, क्या निकलेगा? ऐक्य। मतलब यहां पर वृद्धि संधि है, क्या है भाई? वृद्धि संधि है। यहां पर आंसर आपका डी वाला राइट हो जाएगा, क्योंकि ऐ की मात्रा होती है किसमें? वृद्धि में होती है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है अतः शब्द का प्रयुक्त अर्थ क्या है? अतः का शब्द जो है, अतः का अर्थ होता क्या है?
तो अतः बोलते हैं ना, अतः या कह सकते हैं इसलिए बोलते हैं ना, अतः या बोल देते हैं इसलिए, तो ऑप्शन इसका हो जाएगा बी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है अत्युक्त का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ क्या होता है? अत्युक्त मतलब क्या होता है बताइएगा सब लोग, सभी लोग बताइए भाई, अत्युक्त मतलब क्या होता है? चलिए देखो, इसका मतलब होता है कि कोई बात बहुत बढ़ा चढ़ा कर कहना। इसका जो ऑप्शन है वो आपका बनेगा डी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है मीनाक्षी का अर्थ क्या होता है? ये तो क्वेश्चन आपने बहुत बार पढ़ा है भाई, इसी से भी गलती नहीं होना चाहिए। मीनाक्षी का मतलब क्या होता है? जिसकी आंखें मीन अर्थात मछली की तरह होती है ना। यहाँ पर जो ऑप्शन है, ऑप्शन जो आपका है वो आपका हो जाएगा कौन सा? बी वाला, मछली की तरह गोल आंखों वाली, है ना, ऑप्शन बी बनेगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित शब्दों में से एक का अर्थ इनमें से नौका है। नौका भाई बताइए, नौका जो बनेगा किसके अर्थ में बनेगा? तरणी का बनेगा या तरणी का बनेगा? तरुणी यहाँ पर है और तरणी यहाँ पर है। अब देखिए भाई, यहाँ पर छोटी की मात्रा, यहाँ पर बड़ी की मात्रा है, लेकिन यहाँ पर तरुणी है, लेकिन यहाँ पर तरणी है। चलिए तो आप ही बताइए यहाँ पर आंसर क्या हो सकता है। देखो आंसर आपको बता दे, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। अब दो ऑप्शन आपके पास है, बताइए भाई ये वाला होगा कि ये वाला होगा, कौन वाला होगा, ए वाला या डी वाला? चलिए ए वाला नहीं भाई, यहाँ पर जो आंसर है भाई जिसका डी वाला, डी वाला जिसका आंसर है वो आपका हो जाएगा नौका जो होता है वो तरणी माने होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर अंश शब्द का अर्थ क्या होता है? तरणी आपके सूर्य में होता है, ठीक है, तरणी में आपका जो होता है, तरणी मतलब होता है नौका होता है, ठीक है। यहाँ पर देखो दिया है अंश का अर्थ, अंश का अर्थ, तो अंश देखो ये वाला अंश तो दिया नहीं गया है कि इस प्रकार से अंश दिया हो। ये अंश जो होता है कोई आपकी बॉडी में, जो आपकी बॉडी है मतलब अंश का अर्थ यहाँ पर कंधा से बनेगा, ठीक है। यहाँ पर अंश का अर्थ यहाँ पर कंधा है, और ये वाला अंश होता तो हम लोग बोलते बॉडी का कोई भी भाग, ठीक है ना। ये अंश मतलब होता है बॉडी का कोई भाग, ये कह सकते हैं पार्ट, तो इसका मतलब ये होता है ना, लेकिन ये अंश का मतलब होता है कंधा होता है। नोट करिएगा, यही छोटी छोटी गलतियां होती हैं जो दिक्कत करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि निम्न समरूपी शब्द में कौन सा युग्म क्रमशः शब्दकोश एवं खजाना का अर्थ प्रकट करता है। चलिए
छियालीस नंबर समझिए फिर जवाब दीजिए भाई।
यहां पर जो छियालीस नंबर है वो आपका क्या हो सकता है? देखो यहां पर दिया गया शब्दकोश एवं खजाना, मतलब कह सकते हैं कोश का अर्थ होता है शब्दकोश और कोश का अर्थ होता है खजाना। यहां पर ऑप्शन ये हो जाएगा, इसका मतलब ये हो गया और इस कोश का मतलब होता है खजाना। तो भैया नोट कर लीजिएगा, जिन लोगों से गलती हुई है या जिन लोगों ने पहली बार पढ़ा है तो इसे नोट करिए। कोश मतलब ये शब्दकोश और ये कोश मतलब खजाना होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा आदि और व्याधि का युग्म का आ, मतलब कह सकते हैं आदि का अर्थ क्या है? आदि व्याधि शब्द युग्म में आदि का अर्थ क्या होता है?
चलिए, आदि का अर्थ होता है मानसिक पीड़ा। क्या होता है? मानसिक जो पीड़ा होती है, मानसिक कष्ट होता है या शारीरिक पीड़ा कह सकते हैं तो वो होता है। ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? कौन सा विकल्प सही नहीं है? चलिए यहां पर देखिए दिया गया अन्योदर अन, अन्योन्य मतलब परस्पर, कृति मतलब रचना, अन्यायन और और कृति मतलब निकृष्ट पुरुष। चलिए यहां पर कह रहे हैं कौन सा विकल्प सही नहीं है। चलिए देखो यहां पर जो आपका आंसर है वो आपका बी वाला हो जाएगा। ये तो सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। कृति मतलब होता क्या है? कृति मतलब यहां पर चतुर होता है। क्या होता है भाई? चतुर होता है, चतुर होता है, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, अंश और अंश का सही अर्थ बताइए। यहां पर देखो भाई ये गलती नहीं होना चाहिए क्योंकि अभी अभी हमने बताया है, है ना। यहां पर ये अंश क्या होता है और ये अंश क्या होता है, दो क्वेश्चन पहले ही कराया है, तो इस क्वेश्चन का भी जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला बताइए, क्वेश्चन दिया गया है अली और अली। ये क्वेश्चन आपका पीछा नहीं छोड़ता है। अली मतलब क्या होता है और अली मतलब क्या होता है? तो देखो भाई अली, अली मतलब क्या होता है? चलिए सखी, देखो अली मतलब होता है सखी और अली मतलब होता है भ्रमर होता है। ऐसे भी याद रखिएगा कि ला में बड़ी की मात्रा है और सखी में भी बड़ी की मात्रा है, है ना, तो ऐसे भी याद रख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है अंधेर नगरी चौपट राजा टके शेर भाजी टके शेर खाजा, ये किसने लिखा है? यहां पर 20 का ऑप्शन दीजिएगा कि जो 20 का ऑप्शन बनेगा इनमें से क्या बन सकता है, सही आंसर इनमें से बताइए। तो ये भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाटक है, है ना। यहाँ पर जो ऑप्शन बनेगा वो आपका सी वाला आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है हिंदी का स्वर्णयुग किस काल में रहा है? हिंदी का स्वर्ण युग किस काल में रहा है? चलिए हिंदी साहित्य क्वेश्चन इजी है, है ना। यहाँ पर 21 का जो ऑप्शन है क्या हो जाएगा? चलिए बी नंबर भक्ति काल बिल्कुल सही है कि हिंदी का स्वर्णयुग काल जो रहा है वो आपका बी नंबर हो जाएगा, भक्ति काल हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है साकेत के रचनाकार कौन है? चलिए साकेत के रचनाकार इनमें से कौन है 22 नंबर में? तो 22 का ऑप्शन बनेगा यहाँ पर मैथिली शरण गुप्त, याद रखिए 22 का ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर मैथिली शरण गुप्त हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है मैला आंचल किसका उपन्यास है? मैला आंचल किसका उपन्यास है? यहाँ पर जवाब दीजिए 23 नंबर में। चलिए मैला आंचल जो कि देख सकते हैं फणीश्वर नाथ रेणु, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ की रचना किस नाम से की है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ की रचना किस नाम से किया है? 24 का जो ऑप्शन बनेगा क्या बनेगा? 24 का ऑप्शन होता है हिंदी साहित्य का इतिहास, जो कि ऑप्शन बनेगा ए नंबर हो जाएगा। चलिए यहां पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि राहुल सांकृत्यायन ने आदिकाल को क्या नाम दिया है? राहुल सांकृत्यायन ने आदिकाल को क्या नाम दिया है? 25 का ऑप्शन देना है और 25 का जो ऑप्शन बनेगा वो क्या बन जाएगा?
तो देखो भाई, राहुल सांकृत्यायन ने आदिकाल को सिद्ध सामंत काल कहा है। यहाँ पर जो ऑप्शन है 25 नंबर में, वो ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, आदिकाल की प्रधान प्रवृत्ति क्या है? आदिकाल की प्रधान प्रवृत्ति क्या है? 26 नंबर में। तो आदिकाल की प्रधान प्रवृत्ति है जो भी वीर वीर गाथा काल, अर्थात आदिकाल में जो प्रधानता थी वो आपकी वीर गाथा काल अर्थात वीरता से संबंधित है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, ज्ञान मार्गी काव्य किस काल की प्रवृत्ति है? ज्ञान मार्गी काव्य किस काल की प्रवृत्ति है? 27 नंबर में 27 का ऑप्शन ये भक्ति काल का है, ठीक है, नोट करिएगा, ये भक्ति काल का है। और आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया है, ये भक्ति काल को कालक्रम की दृष्टि से आचार्य शुक्ल ने क्या नाम दिया है? तो भक्ति काल को आचार्य शुक्ल ने जो नाम दिया है वो क्या दिया है? तो ये दिया है पूर्व मध्य काल कहा जाता है, याद रखिए इसे बोलते हैं पूर्व मध्य काल, ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि जॉर्ज ग्रियर्सन ने किस काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा है? जॉर्ज ग्रियर्सन ने किस काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा है? यहाँ पर उनतीस का जवाब दीजिएगा। देखिए उनतीस का ऑप्शन कुछ लोग जवाब दे रहे हैं, यहाँ पर बी नंबर भक्ति काल इसका आंसर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, निराला ने किस पत्र का संपादन किया है? निराला ने किस पत्र का संपादन किया तीस नंबर में? तो तीस नंबर को भाई नोट कर लीजिएगा सभी लोग, तीस नंबर को भी नोट करिए। यहाँ पर आपका मतवाला, निराला ने किस पत्र का संपादन किया? मतवाला, इसका आंसर बनेगा ए नंबर। और अगला है, रामचंद्रिका की रचना किसने की है? चलिए बताइएगा कि रामचंद्रिका की जो रचना किया है वो किसने किया है। यहां पर आपके ऑप्शन दिए हैं और आपका जो राइट आंसर बनेगा वो क्या बन सकता है। चलिए तो भाई इसका जो राइट आंसर होगा वो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। तो आज की वीडियो में तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, तीनों क्वेश्चन के जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है। जो लोग ऑफलाइन देखते हैं तो ऑफलाइन दीजिएगा, ऑनलाइन वाले हैं तो भाई ऑनलाइन वाले प्रयास करें कि ऑफलाइन कमेंट दीजिएगा, ठीक है ना। तो भाई आप सभी लोग इस वीडियो में कमेंट जरूर करिएगा कितना सही हुए हैं, क्योंकि हमने जो टारगेट आज दिया था वो दिया था सैंतालीस नंबर सही करने का, ठीक है। और आप लोग बता डालिए जल्दी जल्दी कि आप लोगों ने कितना सही किया है, और जो क्वेश्चन कमेंट के लिए बोले हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है। चलिए आज की जुकाम हमें परेशान कर दी, इसलिए आज की क्लास जल्दी रख रहे हैं, मतलब खत्म कर रहे हैं। सभी को गुड नाइट, सभी को जय हिंद, टेक केयर, सभी को शुभ रात्रि, धन्यवाद। सभी लोग भाई लाइक शेयर करिएगा, ठीक है। ऑफलाइन वाले भी स्टूडेंट लाइक शेयर करें और ऑनलाइन वाले भी, धन्यवाद।